Hello everyone, welcome to the another video of helloscholar. In this video I am going to tell you about Langya virus that is found in China. Langya virus कहाँ मिला है? China में मिला है। इसके बारे में पढ़ेंगे, क्या क्या पढ़ेंगे, Langya Virus है क्या, Symptoms क्या हैं, Transmission क्या है उसका, ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है और उसकी डिस्कवरी कैसे हुई। तो स्टार्ट करते हैं। Langya Virus जो है वो China में मिला, ठीक है, it was found in China. अब ये China में हमें कोविड नाइन्टीन, ये हमें हम मानते हैं, ऐसा स्टडीज़ भी कहती है कि कोविड नाइन्टीन जो है वो ओरिजिनेट कहाँ से हुआ, China से हुआ, though China refuse to accept this thing. तो जो नया वायरस हमें मिला है वो है zoonotic virus. Zoonotic virus का क्या मतलब होता है बच्चों? एनिमल टू ह्यूमन Transmission जिस भी वायरस का होता है, यानी इंसानों को जो भी वायरस, अ, एनिमल से लगता है तो वो हो जाता है zoonotic virus, ठीक है। दो eastern provinces में मिला है और अभी तक पैंतीस लोग जो हैं वो इससे इन्फेक्ट हो चुके हैं। बच्चों Henipavirus को दो नए नाम से, अ, जो ये नए टाइप का Henipavirus उसको दो नए नाम से जाना जाता है, Langya Henipavirus या फिर LayV, ठीक है। Henipavirus को बायोसेफ्टी लेवल फोर पे क्लासीफाई करा गया है। क्या इसका मतलब क्या होता है कि ये ह्यूमंस और एनिमल्स को सिवियर इलनेस जो है वो कॉज कर सकता है। सिवियर इलनेस मतलब कि काफ़ी हद तक उनकी जो हेल्थ है उसको नुकसान पहुंचा सकता है, ठीक है। अभी तक हमारे पास ऐसा कोई लाइसेंस ड्रग नहीं है जो इसको पूरी तरीके से ट्रीट कर सके या इसको क्योर कर सके। What is Langya virus? Study करते हैं Langya Virus है क्या एक्चुअली में। ये है एक फाइलोजेनेटिकली डिस्टिंक्ट Henipavirus, मतलब जो Henipavirus यूजुअली है उनसे थोड़ा सा डिफरेंट है और एवोल्यूट, मतलब एवोल्यूट हो चुका है। That is not like वो जो जनरल Henipavirus हमें मिले हैं कॉमन उनसे बहुत ज़्यादा सिमिलर नहीं है, बट सिमिलर है, है ना, उन्हीं के जैसा नहीं है बट उनसे सिमिलर है। तो ये zoonotic, a zoonotic Henipavirus in febrile patients in China, ये हेडिंग के साथ एक आर्टिकल आया है कहाँ पे, the New England Journal of Medicine, हमें उस वहाँ से इस, इसके बारे में पता चलता है। वहाँ उस जर्नल में जर्नल ऑफ मेडिसिन है, मेडिसिन की जो जर्नल होती है, यानी डॉक्टर्स जैसे, अ, जैसे हमारी जर्नल होती है जब हम क-, इसके एग्ज़ाम की प्रेपरेशन करते हैं तो अलग-अलग Current Affairs की जर्नल निकलती है ना, वैसे साइंस एंड टेक की अपनी जर्नल होती है, वैसे ही मेडिसिन की भी अपनी अपनी जर्नल होती है जहाँ पे न्यू डिस्कवरीज और आर्टिकल्स ये सब निकलते हैं। तो New England Journal of Medicine भी उन्हीं, अ, जर्नल में से एक है, ठीक है। अब जो इस Langya Henipavirus से पहले हमें जो Henipavirus मिले वो कौन-कौन से थे? Hendra, Nipah, Cedar, Mojiang and Ghanaian bat virus, ठीक है। ये जो है ये Henipavirus के और भी प्रकार हैं जो कि इससे पहले हमें मिले हैं।
यूएससीडीसी की स्टडी ये कहती है कि जो cedar virus, Ghanaian bat virus और मोजियांग वायरस था, इनको ह्यूमन ह्यूमन से कोई ह्यूमन मतलब ह्यूमंस को कोई डिजीज़ इनसे लगी नहीं है। It never cause any disease to humans. But Hendra और नीपा वायरस जो है वो ह्यूमन को इन्फेक्ट भी करते हैं और फेटल इलनेस कॉज करते हैं। फेटल इलनेस का मतलब क्या होता है बच्चों? वो डिजीज़, वो इलनेस जो कि which can lead to our death, जिससे हमारी डेथ भी हो सकती है, वो होती है फेटल इलनेस। जो Langya Virus है इसमें बेसिकली बोलते हैं कि फीवर होता है। ये हमें एन ई जे एम की स्टडी से पता चलता है कि हमें फीवर होता है, वो जो जर्नल है उससे पता चलता है कि वहाँ उसके आर्टिकल से पता चलता है कि हमें फीवर होता है। और फिर उसके बाद उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, बट हमें फीवर ही पता अभी तक, उसके बाद हमें क्या करना चाहिए कि हमें इसके अंदर और भी ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, ठीक है। तो अब हमारे पास ना इतना ज़्यादा वो नहीं है, इतने ज़्यादा सैम्पल्स नहीं है कि हम पूरा पूरा हर चीज़ जो है वो विद प्रूफ और श्योरिटी के साथ कह सकें। जब हमने लैंगिया वायर लैंगिया की जीनोम ऑर्गेनाइजेशन को पढ़ा, उसकी जीनोम स्टडी करी, तब हमें पता चला कि ये Henipavirus से रिलेटेड है। और ये सबसे ज़्यादा किससे मिलता है? मोजियांग Henipavirus से मिलता है, जो कि कहाँ मिला था? साउथर्न सदर्न China में मिला था, ठीक है। अब how was Langya Virus discovered? Discover कैसे हुआ कि जिन लोगों को फीवर रहा, ठीक है, और उनकी कुछ एनिमल एक्सपोजर की हिस्ट्री रही है, उनको हमने उनको आ, उन लोगों ने डॉक्टर्स ने टेस्ट किया, ठीक है, फिर आइडेंटिफाई किया और उनको आइसोलेट कर दिया। और उनको टेस्ट कैसे किया? थ्रोट स्वैब से। जब हम कोविड नाइन्टीन का टेस्ट कराने जाते थे तो फिर वो थ्रोट से स्वैब से उसको एक बार लेते थे, तब हमें पता चला, तो फिर पॉजिटिविटी और पॉजिटिव है या नेगेटिव है वो हमें पता चलता था, तो वो होता थ्रोट स्वैब। अब एन ई जे एम की स्टडी ये कहती है कि अभी तक पैंतीस लोग जो हैं वो इन्फेक्ट हुए हैं। ये कौन से दो प्रोविंसेस में पा, पाया गया है? हेनन एंड शेंडोंग प्रोविंस में पाया गया है। और जो जो छब्बीस मतलब पैंतीस में से जो जितने जो छब्बीस लोग इससे इन्फेक्टेड हुए हैं उनमें से छब्बीस पैंतीस लोगों में से छब्बीस लोग सिर्फ और सिर्फ इस वायरस से इन्फेक्ट हुए हैं और उनके अंदर कोई भी पैथोजन नहीं पाया गया है। अब हम देखते हैं इसके Symptoms क्या हैं। अब हम पच्चीस या पैंतीस या छब्बीस लोगों में से देखकर तो ये नहीं कह सकते कि हाँ यही यही उसका सिम्टम है, बट जो अभी तक सिम्टम सामने आया वो है फीवर, फटीग, कफ, नोजिया। नोजिया मतलब होता है मॉर्निंग में जो स्लीपीनेस फील होती है, हेडेक, वॉमिटिंग, कुछ में क्या मिला है इम्पेयर्ड लिवर फंक्शन हो गया है और किडनी फंक्शन भी इम्पैक्टेड हो गया है, यानी कि किडनी जो गुर्दे जो काम करते हैं उसमें उनमें उसमें भी थोड़ी सी प्रॉब्लम या इशू क्रिएट हो रहा है, ठीक है। और जो इम्पोर्टेंट बात है ये है कि कुछ पेशेंट्स में क्या मिला है हमें, ल्यूकोपीनिया मिला है, यानी कि वाइट ब्लड सेल का जो count, sorry white blood cell का जो काउंट है वो डिक्रीज़ हो गया है, ठीक है। थ्रोमो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया का मतलब क्या होता है? थ्रोम्बोसाइटोपिनिया का मतलब होता है कि जो प्लेटलेट्स है वो काउंट उसका कम होने लग जाता है, जैसे कि डेंगू में, चिकनगुनिया में, मलेरिया में होता है, है ना। तो इसकी वजह से क्या होता है, डेथ भी हो सकती है। और जो ये, जब ये दोनों चीज़ें कम हो जाती हैं बॉडी में, इसका काउंट कम होने लग जाता है, तो इससे क्या होता है कि जो बॉडी की डिजीज़ किसी भी प्रकार के, किसी भी प्रकार से खांसी ज़ुकाम, कोल्ड कफ, वायरल से भी लड़ने की जो कैपेसिटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। That is why people die. Transmission of Langya virus, अब हम देखते हैं Transmission. अब हमारे पास ज़्यादा Symptoms तो है नहीं कि हम ये कह सकते हैं कि कैसे होता है, बट हमें इतना पता है कि ये ह्यूमन, ह्यूमन को कहाँ से लगा है, एनिमल से लगा है, एनिमल टू ह्यूमन लगा है, ठीक है। और जो इसका आर, आर एन ए है, ठीक है, इस वायरस का जो आर एन ए है वो श्रीयूज़ में मिला है, सबसे ज़्यादा श्रीयूज़, श्रीयूज़ में मिला है। तो हम कहते हैं कि जो श्रीयू है वो क्या है, इसका नेचुरल होस्ट हो सकता है। और बहुत सारे जानवर की हमने क्या की है, सीरो सर्वे किया, बहुत सारे जानवरों का इन्होंने सीरो सर्वे किया है। सीरो सर्वे का मतलब क्या होता है कि ब्लड सैंपल से ब्लड सैंपल को टेस्ट करना, ठीक है। और सीरो पॉजिटिविटी किस में निकली है, गोट्स और डॉग्स में, ठीक है। ह्यूमन टू ह्यूमन Transmission, अब हमारे पास क्लियर एग्जाम्पल नहीं कि ह्यूमन टू ह्यूमन Transmission होता है या नहीं होता है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि ह्यूमन टू ह्यूमन Transmission क्या है, स्पोरेडिक है। स्पोरेडिक का मतलब होता है कि कभी ट्रांसमिट हो गया, कभी ट्रांसमिट नहीं हुआ, ठीक है। और जब हमने फैमिली हिस्ट्री पढ़ी नौ पेशेंट्स की जो लोग फैमिली के साथ रह रहे थे, तो हमें एज सच कोई इन्फेक्टेड पर्सन नहीं मिला जिससे हम ये नहीं कह सकते कि ह्यूमन टू ह्यूमन Transmission होता है या नहीं होता, या होता है तो किस तरीके से होता है, ठीक है। So that's all for today. अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आती, you can comment in the comment box and you can ask there. And I hope you like the video. That's all for today. Kindly like, share, comment and subscribe to our channel and join our Telegram channel for the latest job vacancy updates and to get more P D Fs, more such P D Fs for your exams. So that's all. Bye bye and take care.